आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। आपके लिए लेके आए हैं stock market basics beginners lecture number two. आपने अगर Lecture नंबर वन नहीं देखा है तो उसका लिंक यहां ऊपर दिया हुआ है, आप उसको देखिए, इसके बाद इसमें आइएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा एडवांस लेवल का बेसिक लेक्चर है। इसमें हम बात करेंगे कैसे आप स्टॉक मार्केट में जब बुल ट्रेंड चल रहा है तब भी पैसा कमा सकते हैं, और साथ ही साथ में जब बियर ट्रेंड चल रहा है तब भी आप पैसा कमा सकते हैं। तो मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तब भी पैसा कमाने का मोमेंटम रहता है आपके पास में, और मार्केट अगर नीचे जाने का चल रहा है तब भी आपका उसमें पैसा कमाने का अपॉर्चुनिटी रहती है। ये कैसा चीज है कि आप दोनों तरह से पैसा कमा सकते हैं, आइए समझेंगे इसको। और इसको हम लोगों ने एक पर्टिकुलर हमारे one of the paid members ने क्वेश्चन पूछा था, तो इसको आज के क्वेश्चन सीरीज के क्वेश्चन नंबर 549 की तरह से बात करेंगे, जहां पर हम बात करेंगे फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस क्या होते हैं, हेजिंग कैसे की जाती है उनको, और साथ ही साथ में उनका एक स्पेसिफिक क्वेश्चन है जो हम बताएंगे आपको कॉल और पुट के रेफरेंस में कैसे वो ट्रेड किए जाते हैं, तो उसका एग्जांपल के साथ में आपको बताएंगे। आइए चलकर बात करते हैं हम यहां पर सबसे पहले फ्यूचर क्या होते हैं। तो व्हाट इज फ्यूचर? फ्यूचर एक तरह से आपका कॉन्ट्रैक्ट है। अगर हम बात करें फ्यूचर के फंडामेंटल व्यू से कि आपने अगर कभी भी स्टॉक मार्केट में निवेश करना है तो आपके पास दो तरीके हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं निवेश क्यों किया जाता है स्टॉक मार्केट में। देखिए, अगर आपके पास एक लाख रुपया है फॉर एग्जाम्पल, और आप इसको बैंक में रखते हैं फिक्स डिपॉजिट की तरह से, तो आपको क्या मिलेगा at the end of the year? आपको 1.05 लाख मिलेगा, जो कि आपका 5% के आसपास अगर आपकी फिक्स डिपॉजिट है एक साल के रेट के हिसाब से तो आपको इतना मिलेगा। अगर ऊपर नीचे होगा तो वो अकॉर्डिंगली उसके अकॉर्डिंगली ऊपर नीचे होता है। तो ये एक रिस्क फ्री रिटर्न कहते हैं, थोड़ा रिस्क होता है relatively, but government of India उसको सिक्योर करके रखती है। अगर आप नेशनलाइज बैंक में किसी में भी करते हैं, प्राइवेट सेक्टर बड़े बैंक में करते हैं, तो ज्यादातर उम्मीद है कि आपका पैसा सेफ रहेगा और गवर्नमेंट उसकी बॉन्ड देती है। तो अब यहां से दूसरा कंसेप्ट इमर्ज हुआ कि स्टॉक मार्केट में लोगों को पैसा चाहिए, जो कंपनी स्टॉक मार्केट में लिस्टिंग होती है उनको फाइनेंसिंग चाहिए होती है अपने प्रोजेक्ट को एक्सपेंड करने के लिए। इसके लिए वो फंडिंग के थ्रू आपको इनिशियल पब्लिक ऑफर निकालती है या फॉलो ऑन पब्लिक ऑफर निकालती है, एफपीओ, आईपीओ जैसे हम बोलते हैं उनको। और उसके बाद में जो उनको पैसा मिलता है वो अपने बिजनेस के लिए यूज करते हैं, और आपको जो शेयर मिलते हैं उनका अगर एप्रिसिएशन होता है तो आपका पैसे का अप्रिसिएशन होता है। तो देखिए, स्टॉक मार्केट में क्योंकि रिस्क ज्यादा होता है तो जो रिस्क फ्री रिटर्न है उससे ज्यादा आपका ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि आपको ये ज्यादा कमा लिया जाए। अब ज्यादा क्या होता है, अगर एक साल में आपको 10% रिटर्न मिले तो ये आपका इससे डबल रिटर्न हो गया। अगर वही चीज आपकी 20% हो जाए एक साल में ऑन एवरेज, तो ये आपका और भी सोने पे सुहागा हो जाता है। तो आपको अपनी मार्केट में रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए कि अगर मैं रिस्क ले रहा हूं तो मेरे को रिटर्न भी थोड़ा सा ज्यादा मिलना चाहिए।
और ऑन एवरेज अगर आप लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग के हिसाब से सोचते हैं या लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से सोचते हैं तो एनीवेयर बिटवीन 10 टू 20% का रिटर्न एक रीजनेबल रिटर्न एक्सपेक्टेड होता है। हो सकता है कभी आपको अपर एंड पे भी मिले, हो सकता है आपको कभी-कभी 35% का रिटर्न मिल जाए आपके ओवरऑल पोर्टफोलियो पे, और हो सकता है किसी साल में आपका नेगेटिव रिटर्न भी हो। तो आपको ये ध्यान रखना है कि दोनों चीजें पॉसिबल है। हम यहां पर सिर्फ रोजी पिक्चर नहीं दिखा रहे हैं आपको, आपको दोनों चीजें समझनी है कि मार्केट में आपका लॉस भी हो सकता है, मार्केट में आपका फायदा भी हो सकता है। ऑन एवरेज अगर आप 10 साल का एवरेज निकालें तो पोर्टफोलियो में 10 से 20% का ईयर ऑन ईयर रिटर्न एक रीजनेबल रिटर्न एक्सपेक्टेशन है। तो आपको उसके हिसाब से अपनी एक्सपेक्टेशन करनी है, क्योंकि आप रिस्क बढ़ा रहे हैं। यहां पर स्टॉक मार्केट में रिस्क की कंपनी है, कंपनी का पता नहीं लगता कौन सी कंपनी में स्टॉक ट्रेडिंग कम हो जाए और वो फेस वैल्यू पर चली जाए। अब फेस वैल्यू क्या होती है जरा उसको हम समझते हैं पहले, तब हम आप यहां पर आके बात करेंगे आगे। तो अगर फेस वैल्यू की बात की जाए तो देखिए दोस्तों, फेस वैल्यू में होता क्या है, फेस वैल्यू में आपको कंपनी के स्टॉक जो रेट है, कंपनी बोलती है कि हम एक शेयर 10 रुपए की फेस वैल्यू पर बेच रहे हैं। तो फेस वैल्यू से पता क्या लगता है कि अगर कंपनी का कुछ प्रॉब्लम होती है तो जो फेस वैल्यू उन्होंने उसकी डिफाइन किया है वो आपकी गारंटीड मनी रहती है, प्रोवाइडेड जो उनके एसेट है वो सारे बेच देंगे और जो जो लेंडर वेंडर्स, उनकी एम्प्लॉय या फिर कोई और भी जिनको पैसा देना है, प्रेफर्ड शेयर है जिनके, उनको ये पहले मिलके फिर आपके 10 रुपए के आसपास ऑन एवरेज आपके सब शेयर होल्डर में डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं। तो ये एक एडवांटेज मिलता है यहां पर, आपको थोड़ा सा रिस्क है। देखिए डेफिनेटली मान लीजिए किसी कंपनी का शेयर 100 रुपए का चल रहा है, आपने उसको 100 रुपए पे खरीदा और उसकी फेस वैल्यू 10 रुपए की है, तो आप ये मत सोचिए कि आपके 100 रुपए गारंटीड है यहां पर। जी नहीं, आपका जो गारंटी है वो 10 रुपए है, पर इसमें भी कंडीशन सप्लाई है कि पहले आपको वेंडर्स को देना पड़ेगा, एम्प्लॉय को बिलिंग देनी पड़ेगी और जो भी पेमेंट आउटस्टैंडिंग है, गवर्नमेंट का टैक्सेस आउटस्टैंडिंग है, वो सब कटने के बाद में जो पैसा बचता है उसको फिर आपके इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है हर शेयर होल्डर के। जनरली वो फेस वैल्यू के आसपास माना जाता है। अब जब आप 100 रुपए का शेयर खरीद रहे हैं तो हो सकता है 100 रुपए का शेयर आपको 110 रुपए में मिले आगे एक साल के अंदर, तो आपका ये 10% का सीधा रिटर्न हो गया। हो सकता है ये 95 का भी हो जाए, ये चीज आपको समझनी है। तो दोस्तों देखिए आपका यहाँ पर 5% का नेगेटिव रिटर्न भी है। तो दोनों चीजें इसमें आपको समझनी है और पता होना चाहिए कि कैसे इसमें काम किया जाता है। चैनल का फाइव एफ रूल हमेशा ध्यान रखनी, ये आपकी वेल्थ प्रोटेक्शन के काम आता है, क्योंकि अगर आप मल्टीपल कंपनीज में काम करेंगे तो आपको एडवांटेज मिलेगा। जैसे हमने अपने पुराने वीडियो में एग्जाम्पल बताया था कि अगर आप एक सुपर हाईवे पर जा रहे हैं और आपके पास एक ट्रक है जो कि आपका व्हीकल के लिए यहां से काम करता है, तो उसमें ट्रक में आप जितने ज्यादा व्हील्स लगाएंगे वो उतना अच्छा है। क्यों? क्योंकि देखिए दोस्तों, जब ट्रक पे कोई लोड डला है तो कई हजार टन का लोड जाता है ट्रक पे हाईवे पे, तो हाईवे पे जब ट्रक पे लोड जाता है तो हो सकता है अनएक्सपेक्टेड इवेंट्स आ जाएं, कोई गड्ढा हो, कोई कील हो, जिसकी वजह से टायर बस्ट हो जाए। तो इसकी वजह से अगर एक टायर में प्रॉब्लम होती है तो आगे आने वाले पीछे जो है वो उसको लोड बैलेंस कर सकते हैं और वो एटलीस्ट सेफली अपने स्टॉप कर सकता है, ब्रेक लगा सकता है सेफली और आराम से इसको स्टॉप करके स्टॉप करके फिर वहां पर देख सकता है कि कैसे उसको ठीक करना है। तो ये एक एडवांटेज होता है, इसीलिए 5% में आपके कम से कम 20 स्टॉक रहेंगे। मान लिया कोई कंपनी एक आपकी चल भी नहीं रही है कभी किसी वजह से, तो आपके पास 19 कंपनियां हैं अलग, जो आपका एवरेज रिटर्न, ध्यान रखिए दोस्तों हमने क्या बात की थी, 10% से 20% के आसपास आपका एवरेज रिटर्न होना चाहिए। तो ये एक बेसिक चीज है जो आपको हमने बेसिक पिछले वीडियो की समरी करके बताई है। अब चलकर बात करते हैं Future Trading. Future Trading कैसे की जाती है, पहले बात करते हैं फ्यूचर होता क्या है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन देखिए, कोई भी आप एसेट ले लीजिए, चाहे आप सिक्योरिटी ले लीजिए, for example Reliance Industries one of the largest large cap industry है हमारे यहां पर। कमोडिटीज, शायद आप गोल्ड को जानते ही हो, गोल्ड पे आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, और या फिर इंडेक्स, निफ्टी इंडेक्स की आप अगर बात करें या बैंक निफ्टी इंडेक्स की, तो वो भी एक फ्यूचर की तरह से एसेट का काम करते हैं। तो इन एसेट को डेरिवेटिव्स की तरह से यूज किया जाता है और हर डेरिवेटिव का एक स्पेसिफिक टाइम होता है। किसी कंट्री में मंथ एंड पे होता है, फिजिकल मंथ एंड, जैसे 30 या 31 तारीख जो भी मंथ की होती है, या फिर फरवरी में है तो 28 या 29, और साथ ही साथ में हर लास्ट थर्सडे को उसको मंथली एक्सपायरी होता है, जैसे इंडिया में लास्ट थर्सडे को एक्सपायरी होता है, और कुछ वीकली एक्सपायरी भी ऑप्शन होते हैं। यहां पर इंडिया में फ्यूचर वीकली नहीं है, बट बाहर कंट्रीज में है जो एवरी थर्सडे को भी होते हैं इसमें। अब अगर देखें प्रीमियम क्या होती है, तो देखिए हम आपको यहां पर एग्जांपल से बताते हैं। अगर आप निफ्टी की बात करें, निफ्टी का भाव बंद होते होते 14,976 रुपए पर बंद हुआ है ये निफ्टी। यहां पर निफ्टी का इंडेक्स का चार्ट देखेंगे आप तो कल का चार्ट है, कल काफी दिन मार्केट डाउन भी रहा था, तो उसकी वजह से यहां पर थोड़ा सा दिक्कत हुआ है। अब अगर यहां पर हम निफ्टी का इंडेक्स के साथ में आपको बैंक निफ्टी, निफ्टी का फ्यूचर भी बताएं, तो देखिए अगर निफ्टी का इंडेक्स देखें तो निफ्टी का इंडेक्स जो है 14,982 पर है, पर अभी बैंक निफ्टी का फ्यूचर आपको खरीदना है तो चौदह हजार नौ सौ तिरपन, नाइंटी थ्री पर है, तो 10-11 रुपए का यहां पर डिफरेंस है। आपका फ्यूचर जो लॉट है फरवरी का वो 11 रुपए ज्यादा महंगा चल रहा है, तो इसी को कहते हैं प्रीमियम। यहां पर अगर इस एग्जांपल दिखाया जाए तो 11 रुपए की प्रीमियम है अभी निफ्टी के फ्यूचर में। तो ये एक प्रीमियम का पॉइंट होता है, आपको ये चीज समझनी चाहिए। जरूरी नहीं है हर टाइम प्रीमियम रहे, कभी डिस्काउंट भी होता है। डिस्काउंट का एग्जांपल भी सिंपल है। मान लीजिए आपका निफ्टी का सिंपल राउंड फिगर बात करें 15,000 के आसपास चल रहा है और ये आपका जो फ्यूचर है 14,990 के आसपास चल रहा है, तो यहां पर 10 पॉइंट का डिस्काउंट है आपका, 10 पॉइंट आपका फ्यूचर जो है वो कम चल रहा है स्पॉट के कंपैरिजन में। स्पॉट होता है जो इंडेक्स होता है एग्जैक्टली, और फ्यूचर होता है मंथ ऑन मंथ में क्या उसकी पर्टिकुलर फ्यूचर में आप जिसमें ट्रेड कर सकते हैं। इंडेक्स में आप ट्रेड नहीं कर सकते, फ्यूचर में आप ट्रेड कर सकते हैं।
यहां पर दोनों तरह से काम कर सकते हैं। जैसे जैसे हमने बताया दोस्तों, अगर आप चाहें मार्केट ऊपर को लग रहा है आपको जाने के लिए तो आप फ्यूचर बाय कर सकते हैं, और आपको लग रहा है मार्केट नीचे को जाएगा तो यहां से आप उसको सेल कर सकते हैं। तो ये आपकी एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए कि कैसे आप उसमें अकॉर्डिंगली अपना डायरेक्शन गेस कर रहे हैं या डायरेक्शन को आपने सिस्टमेटिकली कर रहे हैं। तो अगर आप मार्केट नीचे जा रहा है तो आप उसको शॉर्ट कर सकते हैं, उसको शॉर्टिंग कहते हैं कि फ्यूचर आपने शॉर्ट कर दिया है। और मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तो उसको लॉन्ग कहते हैं, आपने अपने पोजीशन को लॉन्ग रखा है। अब शॉर्ट क्यों किया जाता है? देखिए यहां पर अगर आपके पास कोई पर्टिकुलर स्टॉक्स है, जैसे रिलायंस है, टीसीएस है, एचडीएफसी, आप उसको बेचना नहीं चाहते हैं पर आपको लग रहा है कि मार्केट नीचे जाएगा, तो वहां से आप उसकी फॉल का एडवांटेज लेने के लिए, ताकि आपका पोर्टफोलियो ज्यादा नीचे ना गिरे, आपने यहां पर फ्यूचर खरीद लिया है। अगर फ्यूचर की डेफिनेशन देखी जाए, it is a contract given buyer the right to buy. आपके पास अगर आपने फ्यूचर खरीदा है और मान लिया आपका फ्यूचर अभी पंद्रह हजार के आसपास चल रहा है यहां पर, तो एक महीने बाद अगर आपने मार्च मंथ का फ्यूचर लिया है तो एक महीने के बाद इसका जो फ्यूचर रहेगा उसकी वैल्यू आपकी लॉन्ग टर्म की वैल्यू के हिसाब से बढ़ सकती है। तो पंद्रह हजार की जगह अगर पंद्रह हजार पांच सौ हो गया तो आपने जो खरीदा हुआ है वो आप चाहे तो निफ्टी इंडेक्स को उसको अपने उस रेट पर खरीद सकते हैं जो जिस पे आपने फ्यूचर किया है, या फिर आप उसको सेटल कर दें तो आपको पांच सौ रुपए हर लॉट पे आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो ये एक एडवांटेज होता है आपको करने के लिए। अगर आपने रिलायंस में खरीदा है तो रिलायंस को डिलीवरी ले सकते हैं, पर अगर आपने निफ्टी में खरीदा तो निफ्टी की डिलीवरी नहीं होती है तो आपको कैश में सेटल करना पड़ता है। It is a contract giving seller the right to sell. अब आप सेलर की तरह से भी काम कर सकते हैं, तो आपके पास राइट आ जाता है to sell a particular stock at a higher price. मान लिया आपको लग रहा है कि रिलायंस नीचे जाएगा और रिलायंस का भाव अभी दो हजार पचास रुपए पे, तो आपने दो हजार पचास रुपए पर इसको बेच दिया है। अब वहां से दो हजार पचास रुपए से इसको नीचे गिर के दो हजार हो गया है, तो दो हजार पे आपको पचास रुपए का फायदा मिला है। आप चाहें तो जो आपकी होल्डिंग है उसको दो हजार पचास में बेच सकते हैं, या फिर आप मार्केट में उसको स्क्वायर करके अपना पचास रुपए का प्रॉफिट अपने घर पे लेके आ सकते हैं पर शेयर के हिसाब से। तो ये इससे एडवांटेज आपको मिलता है। अब देखिए यहां पे ये जो डेट होती है ये आप डिटरमाइन नहीं करते हैं, ये स्टॉक एक्सचेंज डिटरमाइन करता है। हमारे यहां पर फ्यूचर एंड ऑप्शन की ट्रेडिंग नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे ही होती है, तो ये एक फ्यूचर डेट और एक सर्टेन प्राइस के लेवल पर डिटरमाइन किया जाता है। जैसे कल अगर हम बात करें, कल नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की ट्रेडिंग बंद हो गई थी, तो जो अगर किसी ने इंट्राडे ट्रेड की थी स्टॉक में तो वो स्टॉक को तो बीएसई में ब्रोकर्स ने आपको स्क्वायर ऑफ कर दिया था अपने टाइम के अकॉर्डिंगली। बट अगर आपने एनएससी के में फ्यूचर एंड ऑप्शन में ट्रेड किया था तो उसके लिए उन्होंने स्पेशल ट्रेडिंग शुरू किया था जो तीन बज के पैंतालीस मिनट से शुरू हुआ था और चार बजकर पंद्रह मिनट तक वो ट्रेडिंग चला था। तो आपको ये चीज समझनी है कि ये थोड़ा सा यहां पर प्री डिटरमाइंड टाइम रहता है।
ये एडवांटेज क्या मिलता है? This allow trader to lock in a price of a underlying asset. मान लिया आपको रिलायंस बुलिश लग रहा है और आपने रिलायंस का फ्यूचर खरीद लिया 2050 में, और अगर रिलायंस का फ्यूचर 3000 पे हो जाता है तो अगर आप मार्केट पे स्टॉक खरीदना चाहते हैं तो आपको 3000 रुपए देने पड़ेंगे, पर क्योंकि आपने फ्यूचर में खरीदा हुआ है तो फ्यूचर के हिसाब से आप चाहे तो उसकी डिलीवरी ले सकते हैं 2050 के रेट पर। तो ये एक एडवांटेज है आपको फ्यूचर में। अब देखिए बहुत सारी जगह पर क्रूड के भी फ्यूचर चलते हैं, गेहूं के फ्यूचर चलते हैं, मक्का का फ्यूचर चलता है, और साथ ही साथ में करेंसी के फ्यूचर चलते हैं, यूएस डॉलर, जीबीपी, पाउंड, तो इन सब के आप फ्यूचर की तरह से काम कर सकते हैं। अब लॉट साइज क्या होता है? लॉट साइज में क्या होता है कि देखिए अगर निफ्टी की बात करें तो निफ्टी का लॉट साइज 75 का है। आपको ऐसा नहीं कि आप एक ही निफ्टी का खरीद सकते हैं, जी नहीं, आपको मिनिमम पिछहत्तर हजार, पिछहत्तर लॉट, पिछहत्तर का लॉट खरीदना पड़ेगा। अगर वहीं बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में 25 बैंक निफ्टी के शेयर हैं। मोटा मोटा अगर बात करें तो 1.5 लाख के अप्रोक्सीमेटली, चाहे आप निफ्टी में काम कर रहे हैं फ्यूचर में, चाहे आप बैंक निफ्टी में फ्यूचर में काम कर रहे हैं, तो आपको दोनों में एक लॉट, एक लॉट के लिए करीब करीब 1.5 लाख रुपए चाहिए होता है। और यही एक लिवरेज का एडवांटेज मिलता है। लिवरेज होता कैसे है? सपोज आपने, आपको अगर रिलायंस का शेयर खरीदना है तो रिलायंस का शेयर खरीदने के लिए आपको अगर आप 1000 शेयर खरीदना चाहते हैं तो आपको यहां पर 2 लाख रुपीस के आसपास चाहिए। पर अगर आपने उसको फ्यूचर में खरीदा है तो हो सकता है आपको ये 40,000 रुपए में ही मिल जाए। तो ये एक एडवांटेज है, आप एक जगह, एक की जगह पर यहां पर आप 4 या 5 गुना शेयर खरीद सकते हैं सेम आपकी कॉस्ट में। इसको लिवरेज कहते हैं, बट ये बहुत डिफिकल्ट होता है, हर आदमी के इजीली अंडरस्टैंडेबल नहीं होता है। हेजिंग की तरह से आप फ्यूचर को यूज कर सकते हैं। अगर आपके हेजिंग क्या होती है, हेजिंग समझाते हैं। चलिए ये तीन चीजें हम यहां पर थोड़ा सा डिटेल में बात करेंगे। अब हेजिंग क्या है, देखिए दोस्तों हेजिंग कैसे की जाती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो आपको समझना है। मान लीजिए आपने, आपका पोर्टफोलियो 10 लाख का है, सिंपल एक एग्जांपल लेके चलते हैं। 10 लाख के पोर्टफोलियो में आपके पास रिलायंस है फॉर एग्जांपल, आईसीआईसीआई बैंक है, एचडीएफसी बैंक है, एसबीआई बैंक है, टीसीएस है, तो ये आपके पास मल्टीपल कंपनीज है और किसी वजह से या तो कोरोना फिर से बढ़ रहा है या किसी वजह से इंटरनेशनल मार्केट में नीचे आ रहा है, आपको लग रहा है कि ये शेयर नीचे गिरेंगे थोड़े से, तो जो करंट मार्केट है यहां पर या तो आप उसको बेच दीजिए, फिर जब नीचे गिरे तो आप खरीद लीजिए, पर उसमें आपको फिर टैक्स कैलकुलेशन होती है और काफी दिक्कत होती है। तो इसके लिए लोग क्या करते हैं, यहां पर निफ्टी के फ्यूचर आप बेच देते हैं, क्योंकि जब ये इंडिविजुअल स्टॉक गिरना शुरू होंगे तो निफ्टी भी गिरेगी। अब निफ्टी के फ्यूचर को अगर आपने बेच दिया है तो उससे आपका हेज हो गया पोर्टफोलियो। सपोज आपके पास 10 लाख का है और आपके पास अगर यहां पर 2 लाख का कैश अवेलेबल है तो आप 2 लाख के कैश में अपना 10 लाख का पोर्टफोलियो हेज कर सकते हैं। ये एक एडवांटेज मिलता है आपको। आपने अगर निफ्टी को सेल किया है तो जितना लॉस आपका इन स्टॉक में होगा उतना ही आपका निफ्टी के फ्यूचर को सेल करने में हो जाएगा। तो ये चीज आपको समझनी है। यहां पर ये प्रॉफिटेबल ट्रेड मानी जाती है आपकी इस तरह से कि आपने वहां पर उसको बेचा नहीं है, पर आपने यहां से इसको प्रॉफिट कमाया है। ये एक हेजिंग टेक्निक है जो काफी बड़े लेवल पर काफी बड़े इन्वेस्टर करते हैं। अब दूसरी चीज हम बात करेंगे स्पेकुलेट। कैसे स्पेकुलेशन होता है? देखिए दोस्तों, आप चाहें तो आप स्टॉक मार्केट में स्पेकुलेट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा, तो स्पेकुलेट करने का क्या तरीका होता है? अगर आपको लगे कि मार्केट ऊपर जाएगा तो आप खरीद लीजिए फ्यूचर को। तो आपका अंदाजा यह है कि मार्केट ऊपर जा रहा है, तो यहां से आपने फ्यूचर को प्लस किया और जब आपको लग रहा है कि मार्केट हां यहां पर हो चुका है तो आप फ्यूचर को अपना एग्जिट कर सकते हैं यहां पर, ताकि आपको नेट एडवांटेज मिल जाए स्पेकुलेशन में। अगर आपको 15,000 पर आपने खरीदा है उसको और आपका प्राइस 16,000 का टारगेट था, 16,000 पे मिल गया, तो आपको 1,000 हर एक शेयर पे 1,000 रुपए का प्रॉफिट हुआ है। तो ये एक स्पेकुलेशन होती है जिसको काफी लोग जो मार्केट को राइटली प्रिडिक्ट कर पाते हैं वो इसमें स्पेकुलेट करके अपना अर्निंग करते हैं। काफी लोग एक्टिवली इसमें ट्रेड भी करते हैं इस चीज के लिए। अब दूसरी चीज होती है इनकम। और रेगुलर इनकम भी इससे मिलती है। रेगुलर इनकम कैसे मिलती है, आइए समझाते हैं। तो देखिए, काफी लोग इसमें यहां पर अपना पोर्टफोलियो का कुछ हिस्सा ट्रेडिंग करते हैं, डेली के डेली सीखते हैं, लर्न करते हैं और उसको ट्रेडिंग कर कर यहां से मार्केट से जो मार्केट में फ्लक्चुएशन होती है, मार्केट कभी भी एक डायरेक्शन में नहीं चलता है, ना मार्केट हमेशा फ्लैट रहेगा, ना मार्केट हमेशा ऊपर जाएगा, ना मार्केट हमेशा नीचे जाएगा। तो आपको ये चीज समझनी है कि मार्केट में जो फ्लक्चुएशन होती है उसका एडवांटेज लेकर आपने यहां पे खरीदा और यहां पे बेच दिया, तो ये जो डिफरेंस आया आपका प्राइस में, ये आपके लिए प्रॉफिट रहेगा। तो काफी लोग इसको रेगुलर डे ट्रेडिंग की तरह से भी काम करते हैं और ये प्रॉफिट प्रॉफिटेबल ट्रेड है इनके लिए यहां पर। तो ये एडवांटेज मिल रहा है अगर आपके पास प्रॉफिट आपको कमाना है तो इस तरह से आप इनकम कर सकते हैं। और ऑफ कोर्स फ्यूचर में रिस्क ज्यादा है, क्योंकि आप अगर नॉर्मल स्टॉक खरीदते हैं तो आपका रिस्क रिलेटिवली कम रहेगा। यहां पर कह सकते हैं कि आपका 4x रिस्क है, ये बात समझिए, क्योंकि जितना ज्यादा लिवरेज होगा, जितना ज्यादा लिवरेज ट्रेडिंग करेंगे, उतना ही ज्यादा रिस्क रहेगा। यहां पर अगर आपने 100 शेयर खरीदे हैं, वहीं पर आपको यहां पर 400 शेयर खरीदने को मिल सकते हैं, और अगर आपकी जो डायरेक्शन आपके अगेंस्ट चली गई तो आपको 4 गुना नुकसान भी हो सकता है। ये चीज आपको समझनी है, इसीलिए ये जब तक आपको हैंड होल्ड कर कर एक्सपीरियंस ना आए, this is very very risky, इस बात को ध्यान रखिए। और ट्रेडिंग में हमेशा ध्यान रखिए, अपना प्रॉफिट रेगुलरली बुक करते रहिए, घर में पैसा आएगा तो ही एडवांटेज मिलेगा। बुक में जब तक आप प्रॉफिट को बुक नहीं करेंगे तब तक आपको कोई एडवांटेज नहीं है। अब देखिए मार्जिन की अगर हम बात करें, जैसा हमने बताया लिवरेज के रेफरेंस में, अगर आज की तारीख में देखें तो 1.5 लाख रुपए आपको पूरा लॉट खरीदने के लिए चाहिए, और यहां पर अप्रॉक्सीमेटली फ्यूचर में अगर आप करेंगे तो 48,000 के आसपास आपको मार्जिन मनी चाहिए होता है। तो ये एडवांटेज है। भाव हमेशा भगवान होता है, इस बात का ध्यान रखिए। आपका जो एसेट प्राइस है उसको बहुत क्लोजली मॉनिटर कीजिए। अगर किसी वजह से एसेट प्राइस का प्राइस ऊपर लग रहा है आपको जाते हुए, तो ये यहां से उसको भी मॉनिटर करके देखते रहिए कि आपका एसेट आपके एक्सपेक्टेड टाइम पर काम कर रहा है। अब देखिए रिटर्न में अगर बात करें, अगर आपने कैश में ट्रेडिंग की है तो अगर स्टॉक 10% ऊपर चढ़ा है तो आपको फ्यूचर में वो 43% रिटर्न दे सकता है। तो ये एक रिटर्न, आप जैसे आपका रिस्क ज्यादा है वैसे ही आपका रिवॉर्ड भी ज्यादा है। अगर आपकी डायरेक्शन सही तरह से प्रूव हो जाती है तो आपको 43% इंक्रीमेंट मिलेगा। आपको मॉनिटर बहुत रेगुलरली करना है, आपको एंट्री प्लान पता होना चाहिए, आपको अपना एग्जिट प्लान पता होना चाहिए और जैसे ही आपका टारगेट आए आपको एग्जिट करना है। फ्यूचर ऑप्शन की अगर हम बात करें तो ये बहुत अच्छा टूल है आपको हेजिंग करने के लिए और साथ ही साथ में इसको आपको पहले प्रैक्टिस करनी होगी, डायरेक्टली ट्रेड पर मत जंप कीजिए। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर हम बात करें यहाँ पर what are options, so this is the second part of the video जहां पर हम बात करेंगे कि ऑप्शंस में आपको कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो देखिए यहां पर भी एसेट होते हैं, जैसे निफ्टी का आप ऑप्शन में काम कर सकते हैं, बैंक निफ्टी के ऑप्शन में काम कर सकते हैं, ये इंडेक्स हो गए। और इसके अलावा रिलायंस, आईसीआईसीआई बैंक, एचडीएफसी बैंक, ये सारे के सारे स्टॉक एसेट हो गए। इसको डेरिवेटिव सेगमेंट में काम किया जाता है। इसकी भी डेट, मंथ और last Thursday of the month यहाँ पर इंडिया में होती है और every Thursday of the weekly रहता है। एक पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस होता है, इसको समझाने की कोशिश करेंगे, जरा एग्जांपल के साथ देखते हैं। तो देखिए अगर आप यहां पर देखें तो हमने एनएसई की वेबसाइट खोली हुई है जिसमें हमने निफ्टी का एक्सपायरी जो 25 फरवरी की है उसकी बारे में बात करेंगे यहाँ पर। तो देखिए इसकी स्ट्राइक प्राइस अलग अलग है। निफ्टी की अगर बात करें तो 15,000 की स्ट्राइक प्राइस है, 15,050 की स्ट्राइक प्राइस है, 15,100 की स्ट्राइक प्राइस है, 15,300 की स्ट्राइक प्राइस है, 15,500 की स्ट्राइक प्राइस है। अलग अलग लेवल की अलग अलग स्ट्राइक प्राइस है। और अगर आप उनको यहाँ पर एक्टिव देखना चाहते हैं कि क्या एक्टिविटी चल रही है उनपे, तो देखिए वो सारी चीजें आपको यहाँ पर डिटेल में बता सकते हैं कि अगर आपको देखना है 25 तारीख को क्या काम हो रहा है, 4 तारीख को क्या काम हो रहा है, 10 तारीख को क्या काम हो रहा है, तो उनके हिसाब से आप उसमें काम कर सकते हैं जो आपको देखना है। और अगर आपको भाव पे देखना है तो देखिए भाव बहुत फ्लक्चुएट होता है इसका। यूजुअली दिन के शुरुआत में ट्रेडिंग करने में थोड़ा सा एडवांटेज मिलता है, बट अगर आप शाम तक जाएंगे तो हो सकता है आपका एडवांटेज थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो जाए। तो अगर देखें यहां पर इसका 12 रुपए का शुरू हुआ था क्लोज, प्रीवियस क्लोज में, और यहां पर इसने अभी क्लोज प्राइस जो है 65 पर क्लोज किया है इस स्ट्राइक प्राइस को। तो 12 रुपए की चीज पैंसठ रुपए हो गई है। ये एक ही दिन में आपको इतना बड़ा एडवांटेज देके गई है। यहां पर 400% का रिटर्न दिया है इसने आपके यहाँ पर। तो स्ट्राइक प्राइस बहुत इंपॉर्टेंट है, किस स्ट्राइक प्राइस आपको खरीदना है। और ऑप्शन भी आप दोनों तरह से काम कर सकते हैं, बाय भी कर सकते हैं और चाहें तो आप सेल कर सकते हैं। दोनों तरह से काम होता है। ये थोड़ा समझाने वाली बात है, देखिए समझिएगा इस बात को, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कि ऑप्शन में दोनों तरह से कैसे काम कर सकते हैं। अब ऑप्शन में सबसे पहले क्या होता है, एक होता है कॉल जिसको कहते हैं सीई, और एक होता है पुट पीई। तो अगर हम यहां पर देखें इन दोनों में, कॉल का मतलब होता है कि आप अगर बुलिश हैं तो आपने स्ट्राइक प्राइस की कॉल खरीदी है। इसका मतलब यह है कि अगर मार्केट ऊपर आपकी तरफ चला गया तो जो आपकी कॉल 10 रुपए की थी, हो सकता है वो कॉल 50 रुपए की हो जाए अगर आपकी डायरेक्शन में कॉल बढ़ती है। वहीं पर अगर आपने पुट खरीदी है और मार्केट थोड़ा नीचे जा रहा है, मार्केट यहां पर नीचे जा रहा है, मार्केट यहां पर ऊपर जा रहा है, तो अगर मार्केट नीचे जा रहा है तो जो पुट है उसका रेट बढ़ेगा और आपने अगर 10 रुपए की कोई खरीदी हुई है तो हो सकता है इसका भाव 40 रुपए तक हो जाए। तो ये आप खरीद सकते हैं, बाय कर सकते हैं कब? जब मार्केट कॉल तब बाय कीजिएगा जब मार्केट ऊपर जाएगा, पुट तब बाय कीजिएगा जब मार्केट नीचे जाएगा, तो उससे आपको एडवांटेज मिलेगा। तो ये तो बाइंग हो गई। अब सेलिंग कैसे होती है, अब देखिए फिर से समझाते हैं। कॉल की सेलिंग क्या होती है। कॉल आपके पास है और पुट आपके पास है, तो आपने कॉल को बेच दिया है। कॉल को बेच दिया है मतलब कि आपको लग रहा है कि यहां तक प्राइस नहीं जाएगा, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा प्रीमियम उसका अपने पास लेके आना चाहते हैं। अब अगर आपने कॉल बेचा है तो उसमें होगा क्या कि कॉल का जो रेट है वो मान लीजिए आपने पचास रुपए पर उसको बेच दिया है और वो गिरते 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 नीचे दस रुपए तक आ गया है। तो आप चाहें तो चालीस रुपए का आप अपना प्रॉफिट ले सकते हैं। जब मार्केट नीचे गिर रहा है तो आपने कॉल बेची हुई है, वहां पर एडवांटेज मिलेगा। और यही चीज अगर आप पुट को देखेंगे तो नीचे गिरते हुए आपने पुट कब बेची, आपको मार्केट अगर नीचे जा रहा है तो ये आपको दोनों चीजें सेल करनी होती है। इस तरह से आप देख रहे हैं, अगर कॉल बेचेंगे तो मार्केट नीचे जाना चाहिए, अगर पुट बेचेंगे तो मार्केट को ऊपर जाना चाहिए, तभी आपकी पुट की जो रेट है वो कम होके पचास से दस रुपए के आसपास आ जाएगी या चालीस से दस रुपए के आसपास आ जाएगी, जैसे भी केस होगा। तो ये एक एडवांटेज है यहां पर। आप चाहे तो कॉल को बेचिए, चाहे कॉल पुट को बेचिए, चाहे आप स्पेसिफिकली कॉल को खरीदिए, चाहे आप कॉल को बाय कीजिए। तो इस हिसाब से ये एक एडवांटेज मिलता है आपको, जिससे आप अपने पोर्टफोलियो को हेज कर सकते हैं यहां पर। जैसा हमने बताया, पुट खरीदना मार्केट नीचे जाने का साइन होता है, कॉल को खरीदना मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तो आप वहां पर उसको खरीद सकते हैं, ये एडवांटेज देता है। कॉल की अगर बात करें, call is a contract, buyers को राइट टू बाय देता है कॉल यहां पर at a certain given date and certain given time. और पुट जो है, put gives the seller buyer, जो जो पुट के बायर होते हैं उनको राइट टू सेल देता है। अगर आपने पुट खरीदी है तो आपके पास राइट है वहां पर उसको सेल करने का उस रेट पर फॉर अ स्पेसिफिक प्राइस, जैसा हमने बताया प्राइस हमें स्पेसिफिक रहता है, ऑन और बिफोर अ सर्टेन डेट, यहां पर आप उससे पहले भी उसको अपने पास लेके आ सकते हैं, जनरली वो एक्सपायरी तक चला जाता है। It is not an obligation, ये ऑब्लिगेशन नहीं है। और अगर लॉट साइज की बात करें तो यहां पर अगेन निफ्टी का लॉट साइज 75 का है, बैंक निफ्टी का लॉट साइज 25 का है और ईच इंडिविजुअल का स्टॉक का लॉट साइज अलग अलग होता है, तो अपने हिसाब से उसमें आप काम कर सकते हैं। अब हेजिंग के जैसा हमने बताया, हेजिंग का एक और एडवांटेज है। अब जरा थोड़ा सा पहले चीज समझते हैं कि कब हम यहां पर मार्केट को जाते हैं। तो हम दो चीजें में डिवाइड करते हैं मार्केट, ताकि आपको ये समरी बहुत इंपॉर्टेंट है और कमेंट में जरूर बताइएगा ये सेक्शन आपको अच्छा लगा कि नहीं लगा। मान लीजिए आपका एक्सपेक्टेशन ऐसा है कि मार्केट ऊपर जाएगा, market will go up, okay, और दूसरा एक्सपेक्टेशन ऐसा है market will go down, this is your downward path. तो इसमें आप कैसे कैसे पैसे कमा सकते हैं, फ्यूचर में क्या कर सकते हैं, यहां पर फ्यूचर को आप बाय कर सकते हैं, तो इससे आपको एडवांटेज मिलेगा। यहां पर आपको फ्यूचर को क्या करना है, यहां पर फ्यूचर को आपको सेल करना है टू मेक अ प्रॉफिट, ताकि आप लोअर लेवल पर उसको बाद में खरीद सके। अब ऑप्शन में आपके दो चीजें होती हैं। ऑप्शन में सीई की बात करें तो सीई को आपको यहां पर बाय करना है। अगर आप सीई में काम करना चाहते हैं तो सीई को आप यहां पर बाय कर सकते हैं। सेम केस अगर ऑप्शन की बात करें, यहां पर सीई को आपको सेल करना होगा ताकि जब आपने सीई सेल किया है तो आपको एडवांटेज मिले। वहीं पर हमारे पास पीई होता है, पुट जिसको कहते हैं। पुट के लिए आपको यहां पर सेल करना होगा। ये चीज इंपॉर्टेंट है दोस्तों, थोड़ा सा समझिएगा, एक बार हम फिर से समरी करेंगे ताकि आपको इजीली समझ में आए। यहां पर अगर पुट को देखें तो पुट को आपको यहां पर बाय करना है। तो एक एक चीज को दोबारा समझाने की कोशिश करेंगे। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है, सबसे सिंपल फ्यूचर है, फ्यूचर आपको समझ में आना चाहिए सीधे सीधे। अगर मार्केट ऊपर जा रहा है तो फ्यूचर को बाय करेंगे, अगर मार्केट नीचे जा रहा है तो फ्यूचर को सेल करेंगे। I hope that is very clear. अब कॉल में थोड़ा सा ट्रिकी पार्ट है। अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो कॉल बाय कर रहे हैं जो कि एडवांटेज है। उसके अलावा आप पुट को सेल भी कर सकते हैं जो कि आपको फिर से प्रॉफिट देगा। यहां पर अगर देखें, अगर मार्केट नीचे जा रहा है तो कॉल को आपको सेल करना पड़ेगा और पुट को आपको बाय करना पड़ेगा, तभी आपको पूरा एडवांटेज मिलेगा। और जैसा हम हेजिंग की बात कर रहे हैं, हेजिंग में क्या होता है, आपके पास लॉस जो होगा स्टॉक्स में, आपने स्टॉक खरीदे हुए हैं कुछ, मार्केट नीचे जा रहा है तो आपका जो स्टॉक का लॉस है वो आप यहां पर इंडेक्स में प्रॉफिट की तरह से चेंज कर सकते हैं। तो ये एक एडवांटेज है जो कि आपको इंडेक्स का प्रॉफिट मिलेगा तो वो ऊपर रहेगा, ये आपको लॉन्ग टर्म में एक बहुत बढ़िया ग्रोथ की तरह से काम कराएगा। I hope that point is clear to you guys. अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में बताना दोस्तों, will be more than happy to further extend and answer your queries. इसको भी स्पेकुलेशन की तरह से यूज किया जाता है, जैसे हमने बताया, आप चाहें तो आपको लग रहा है मार्केट ऊपर जाएगा तो आप कॉल खरीद लीजिए, मार्केट नीचे जाएगा तो आप उसको बेच सकते हैं। और रेगुलर इनकम की तरह से काफी डे ट्रेडर लोग इसमें काम करते हैं और डे ट्रेडिंग के लिए हमने कोर्स वेबसाइट भी शुरू किया, आप चाहें तो उनको हमारे कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। अब अगर हम रिस्क की बात करें, यहां पर रिस्क अगेन ऑप्शंस में और भी ज्यादा रिस्क होता है। Options are supposed to be the most riskier assets currently in the stock market available. तो अगर आपका रिस्क एपेटाइट आपको अलाउ नहीं करता है ऑप्शंस में काम करने के लिए तो प्लीज आप मत काम कीजिएगा। Please consult your financial adviser. Trading is not suitable for everybody. देखिए, अमेरिकन स्टाइल के ऑप्शन होते हैं जो हमारे इंडिया में सबसे ज्यादा प्रचलित है, और फिर यूरोपियन स्टाइल के होते हैं जो हमारे इंडिया में इतने ज्यादा प्रचलित नहीं है यहाँ पर। अब अगर हम देखें यहाँ पर आपको जो भी काम कर रहे हैं उसका एक ट्रेड जर्नल बना के रखिए ताकि आप देख सकें कि आपने कहां-कहां पर प्रॉफिट मिला है और कहां-कहां पर नुकसान हुआ है। अगर नुकसान है तो उनसे प्लीज अपनी लेसन लर्न कीजिए ताकि आपको एडवांटेज मिल सके।
दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक बटन प्लीज जरूर दबाना, आपका बहुत शुक्रिया रहेगा। और जैसा हमने बताया हेजिंग की तरह से आप इसको काम कीजिए और this is a good tool to manage uncertainty. अभी अगर सपोज इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई शुरू हो जाती है तो यहां पर, या इंडिया चाइना की लड़ाई शुरू हो जाती है तो स्टॉक मार्केट एकदम नीचे गिरेगा, जिसकी वजह से थोड़ा सा चैलेंज हो सकता है स्टॉक मार्केट के रेफरेंस में। और यहां से इसको ऊपर ले जाने के लिए आपको थोड़ा सा पैसा अपना फ्यूचर एंड ऑप्शन में काम कर सकते हैं। इंश्योरेंस की बात की जाए तो देखिए एक तरह से ये इंश्योरेंस की तरह से काम करता है। कैसे, आइए समझाते हैं। सपोज आपके पास 10 लाख का पोर्टफोलियो है, ठीक है, और आपने यहां से 10 लाख के पोर्टफोलियो में हेज नहीं किया कुछ भी, तो मार्केट अगर 20% गिर गया है, मार्केट अगर सिंपल बात करें मार्केट 20% डाउन हो गया है, तो आपका स्टॉक पोर्टफोलियो भी 20% के आसपास डाउन हो जाएगा। इसका मतलब आपका पोर्टफोलियो साइज 8 लाख रह गया है। अब यही चीज अगर आपने इंश्योरेंस ली हुई है, मान लिया आपने पुट खरीदी हुई है, पुट आपकी तरह से इंश्योरेंस करके काम करती है, और तो जो मार्केट 20% गिरेगा उसी हिसाब से पुट में करीब करीब आपका 1.9 लाख के आसपास, अगर हम ट्रेडिंग और सब कुछ हटा दें तो आपको 1.9 लाख के आसपास इसमें प्रॉफिट मिलेगा। तो देखिए इवन दो आपका शेयर 8 लाख का हो गया है, पर आपका नेट पोर्टफोलियो जो है वो है 9.9 लाख का। तो ये एक क्लियर कट हेजिंग स्ट्रेटजी है। जब मार्केट ऊपर चलेगा तो आपका पोर्टफोलियो तो साइज इंक्रीज होगा ही, और साथ ही साथ में ये टेक्निक यहाँ पे इनको एडवांटेज की तरह से काम करेगी इंश्योरेंस के रेफरेंस में। अब देखिए स्टॉक मार्केट की वैल्यूएशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आपको समझना है स्टॉक मार्केट जब गिरना शुरू करता है तो काफी तेजी से गिरता है, और वहीं उल्टा अगर चढ़ना शुरू होता है तो बहुत तेजी से चढ़ता है। तो इसलिए ये आपको थोड़ा सा बेनिफिट की तरह से काम करना पड़ेगा। अगर वैल्यूएशन की बात की जाए तो देखिए स्टॉक में अंडर वैल्यू फेयर वैल्यू रहती है, ये सारी आपको चीजें समझनी है। और अगर आप हमारे साथ ट्रेड करना चाहते हैं तो उसके लिए आप, हमने लर्निंग कोर्स स्टार्ट किया है, आप डे ट्रेडिंग हमारे साथ सीख सकते हैं फ्यूचर एंड ऑप्शन की ट्रेडिंग के लिए, जिसमें आपको चीजों की बारीकी समझा जाएंगी। आई होप आप यहां पर लर्न कर पा रहे हैं और सीख पा रहे हैं। और अगर आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो फ्यूचर ऑप्शन की ट्रेडिंग की वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं, बेसिक टेक्निकल वर्कशॉप ज्वाइन कर सकते हैं। मेल ड्रॉप कीजिए bhavnadhir number seven at the Gmail dot com. चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद।